मैं इस सवाल के साथ जोड़ लेना चाहता हूँ कि हमारे घर में, हमारे घराने में संगीत को किस नज़रिया से देखा जाता है। यहाँ ना कोई कसरत के तौर पे नहीं दिखाया जाता है, ये पूजा, ये पूजा है। यहाँ ऊपर वाले को हम समर्पण करते हैं पूरा का पूरा, जो भी गाते हैं, जो भी रियाज करते हैं, जो भी है। सो Haweli Sangeet उसका बड़ा एक लॉजिकल कंक्लूजन कहूँ या जो है वो जैसा हो गया। इसके, इसका पूरा श्रेय गुरुजी को है, Sangeet Martand Pandit Jasraj जी को। उन्होंने एक संत ने उनको प्रोत्साहन दिया था कि पंडित जी आपको इसमें ध्यान देना चाहिए क्योंकि आपसे दुनिया को ये बहुत कुछ मिलने वाला है इस फील्ड में। तो फिर उन्होंने रिसर्च शुरू की इसके लिटरेचर पर एंड ऑल, फिर कंपोज करने लगे, गाने लगे। तो जिनके अंदर ये भक्ति रहता है वो जब दो सुर लगाते हैं ना, तो सुनने वालों को लगता है कि ईश्वर दर्शन शायद ऐसा ही होता होगा। तो उनके कॉन्सर्ट्स में लोगों को ऐसा ही होता रहता था और अब और भी ज़्यादा होने लगा कि उनके हर कॉन्सर्ट के बाद लोग कहते थे, मैंने कितनों से सुना है, हम, हमें भी लगा कि जब वो गा रहे हैं, जिनको जिनको सोच के गा रहे थे, जिनके शब्द गा रहे थे, लिरिक्स जिन पे, जैसे वो वहीं पे खड़े थे, आए थे, ऐसा लगा। सो Haweli Sangeet के एक ऐतिहासिक बैकग्राउंड तो ज़रूर है कि एक मुश्किल घड़ी में जब लोगों ने थोड़ा सा इनसिक्योर फील किया अपने भगवान को मंदिर में बिठाए रखने में, तो वहाँ से ले गए, लेके अपने हवेली में बसा दिया। उस इलाके के सबसे संपन्न जो लोग थे उनके घर पे लगाया। अब जब भगवान आ गए हैं तो अब अपना नहीं रहा, अब उन्हीं का हवेली बन गया। सो अब शाम को सब मिलते, सभी का मिलकर गाना बजाना, पूजा पाठ, और अच्छे अच्छे रचयिता उस समय उनका योगदान हो गए तो अच्छे अच्छे अपने कीर्तन बने, अच्छे अच्छे पद बने, वो सब धीरे धीरे, और सारे के सारे राग बेस्ड। Haweli Sangeet डिवोशनल है, इसका मतलब नहीं कि you know classical राग्स पे आधारित है, बट लिबर्टी ले सकते हैं कहीं भी गए, नहीं, मोस्ट मोस्टली प्योर राग पर आधारित सारे। सो, ये कहते हुए मुझे एक एक बात याद आता है कि शास्त्रीय संगीत हमारी जो है ना, वो मूलतः भारतीय शास्त्रीय संगीत ईश्वर को सोच के ही किया जाता है, गाया बजाया जाता है पहला, क्योंकि हमारे पुराने हजारों साल पुराने जो शास्त्र है उसमें कहता था कि हमारे संगीत डिवाइन एंटरटेनमेंट के लिए है, वर्ल्डली एंटरटेनमेंट के लिए नहीं है। सो, ये बात अभी भी सत्य है। थ्रू Haweli Sangeet गुरुजी ने उसको बियॉन्ड एनी डाउट्स एस्टैब्लिश करके छोड़ दिया है।